नई फसल के शुरू होने से पहले स्टॉक जारी होने की उम्मीद में धीमी खरीदारी गतिविधियों के कारण हल्दी में गिरावट देखने को मिल रही है। दरअसल अनुकूल मौसम के कारण फसल की स्थिति में सुधार के कारण दबाव बढ़ गया। हालांकि गिरावट सीमित रहने की उम्मीद है, क्योंकि कमजोर उत्पादन संभावनाएं और बाजार में कम स्टॉक स्थिति को संतुलित कर देगा। दरअसल तेलंगाना में पीएम मोदी की हल्दी बोर्ड की घोषणा से मुख्यालय स्थान को लेकर महाराष्ट्र के किसानों में चिंता पैदा हो गई है। वैसे देखा जाए तो फसल की स्थिति वर्तमान में संतोषजनक है। जनवरी और मार्च के बीच फसल होने की उम्मीद है। धीमी खरीदारी गतिविधियों के बावजूद मौजूदा स्तर और घटती सप्लाई से मूल्य स्थिरता बरकरार रहने की उम्मीद है। साथ ही निर्यात के अवसरों में सुधार हुआ है, जिससे हल्दी निर्यात में 25 परसेंट की वृद्धि हुई है। किसानों की प्राथमिकताओं में बदलाव के कारण विशेष रूप से महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में हल्दी की बुआई में 20 से 25 परसेंट की गिरावट की उम्मीद की जा रही है। साथ ही अप्रैल से नवंबर 2023 के दौरान हल्दी निर्यात में 1.07 परसेंट की गिरावट आई है। वहीं नवंबर 2023 में अक्टूबर की तुलना में 15.34 परसेंट की गिरावट और नवंबर 2022 की तुलना में 30.78 परसेंट की गिरावट देखी गई है। Bureau report, Market Times TV.